नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आजकल लोग काफ़ी कम पानी पीने लगे हैं, जिसके कारण उन्हें बीमारियां होने लगती हैं। हमें रोज़ाना उचित मात्रा में पानी पीने की काफ़ी आवश्यकता होती है। अगर आप पानी कम पीते हैं दोस्तों तो आपको डिहाइड्रेशन की समस्या हो सकती है। पानी हमारी स्किन को हेल्दी बनाए रखता है। एक स्वस्थ व्यक्ति को दिन भर में कम से कम आठ से दस गिलास पानी पीना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारी जानकारी कुल मिलाकर पानी के ऊपर है और उन लोगों के लिए है जो कि बहुत कम पानी पीते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो लोग बहुत कम पानी पीते हैं और पर्याप्त मात्रा जितनी शरीर को आवश्यकता होती है पानी की, उससे उसके निचले स्तर पर जाकर वो पानी कम पीते हैं तो उसके शरीर में क्या-क्या नुकसान उनको झेलने को मिल सकते हैं, उसी के संदर्भ में ये जानकारी हम प्रस्तुत कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं kam pani peene ke nuksan क्या-क्या होते हैं। दोस्तों, सबसे पहली प्रॉब्लम आपको देखनी पड़ेगी वो है कब्ज की। जी हाँ, जब भी पेट में खाना दाखिल होता है तो उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती है। मल के निर्माण के लिए पेट की दीवारें साफ मात्रा में पानी को सोखने लगती है, लेकिन डिहाइड्रेशन होने पर बॉडी के अन्य अंगों को पानी की सप्लाई करने के लिए शरीर पेट में मौजूद पानी का इस्तेमाल करने लगता है, जिससे पेट में पानी की मात्रा कम हो जाती है और यह कब्ज होने की वजह बन जाती है। बात करते हैं दूसरी प्रॉब्लम की जो कि कम पानी पीने से होती है। दोस्तों, जहरीले पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने में पानी आपकी हेल्प करता है। पानी जहरीले पदार्थों को पहले तो पतला बनाता है, जिससे स्किन में जलन महसूस ना हो। यह सभी टॉक्सिन्स पसीने और पेशाब के जरिए शरीर से बाहर निकल जाते हैं। ऐसे में अगर आप पानी ही कम पीने लगेंगे तो आपको पसीना और पेशाब कैसे आएगा। इससे आपको स्किन से संबंधित रोग जैसे कि एक्जिमा आदि समस्या भी झेलने को मिल सकती है। इसके अलावा दोस्तों, आपको थकान का ज़्यादा सामना करना पड़ेगा अगर आप कम पानी पीते हैं तो। जी हाँ, टिश्यू के डिहाइड्रेट होने पर एंजाइमी एक्टिविटी की स्पीड स्लो हो जाती है, इसलिए शरीर में पानी की कमी होने पर आप हमेशा थके थके नजर आते हैं। पानी कम पीने से शरीर का एनर्जी लेवल कम हो जाता है और आपको हमेशा थकान बनी रह सकती है। इसके अलावा दोस्तों, वायु में उपस्थित हानिकारक जो तत्व होते हैं, श्वसन तंत्र को बचाने के लिए श्वसन तंत्र क्षेत्र का श्लेष्मा मेम्ब्रेन थोड़ा सा नम रहता है। इससे मतलब कुल मिलाकर अगर आपको आसान भाषाओं में बताएं तो कम पानी पीने से आपको सांस से संबंधित परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। इसके अलावा दोस्तों, इससे आपको गठिया की बीमारी का भी सामना करना पड़ सकता है। जी हाँ, डिहाइड्रेशन खून और सेल्यूलर फ्लूइड में जहरीले तत्वों को जमा करने लगता है। इन जहरीले पदार्थों के जमा होने से शरीर में दर्द पैदा होने लगता है। इसलिए शरीर में पानी की कमी होने से गठिया की बीमारी भी हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों, यह पाचन में परेशानी पैदा करेगा अगर आप कम पानी पीते हैं तो। इसके अलावा यह मूत्र पथ में इन्फेक्शन होने का कारण बन सकता है। समय से पहले ही बुढ़ापा आने जैसी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती है। पेट में आपके अल्सर हो सकता है कम पानी पीने की वजह से। इसके अलावा कोलेस्ट्रॉल आपका बढ़ सकता है। हाई और लो ब्लड प्रेशर की समस्या आपको घेर सकती है और दिमाग को भी आपके काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। तो दोस्तों, देखा आपने, केवल कम पानी पीने वाले लोगों को कितनी सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, यही थी आज की जानकारी आप लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको कम पानी पीने के नुकसानों के बारे में विस्तृत जानकारी मिली होगी। अगर आपको मेरी यह जानकारी पसंद आई है तो इस जानकारी को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय देने के लिए।